Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम आपको फाइव सिक्स ईयर बेबी के लिए बहुत ही प्यारी सी फ्रॉक बनाना सिखा रहे हैं, जिसके लिए हमने पचहत्तर सेंटीमीटर प्रिंट फैब्रिक लिया है, पचास सेंटीमीटर प्लेन फैब्रिक लिया है। ये हमने दो पीस ले लिए हैं, जिसकी लेंथ बाईस इंच है और चौड़ाई में ये इक्कीस इंच है। अब हम इसको ऐसे करते हुए फोल्ड कर लेते हैं। फोर लेयर यहाँ पर इसकी हो गई है। शोल्डर हमें इसका फाइव इंच रखना है और आर्म होल की लेंथ हमें फाइव पॉइंट फाइव इंच रखनी है। यहाँ से हम इसको चकोर कर लेते हैं। चेस्ट सेवन इंच की हमें इसकी रखनी है। नीचे की साइड से हम वन पॉइंट फाइव इंच पर निशान लगा लेते हैं, जिससे हमारी फ्रॉक साइड से लटकेगी नहीं। आर्म होल में हमें इसके गोलाई कर लेनी है। अब ऊपर के आर्म होल को हम नीचे के निशान से मिला देते हैं। यहाँ पर जो निशान हमने लगाया हुआ है उसमें हम गोलाई कर लेते हैं। अब इसको cutting कर लेते हैं। फ्रेंड्स, इसके बारे में कुछ पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। और हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। यहाँ से हल्का सा शोल्डर हम ढालदार cutting करते हैं, क्योंकि शोल्डर हमारे ढालदार होते हैं। नेक की चौड़ाई हमें टू इंच लेनी है और लेंथ में इसको थ्री पॉइंट फाइव इंच लेना है। ऐसे करते हुए हम इसमें गोलाई में निशान लगा लेते हैं। अब हम इसकी cutting कर लेते हैं। यहाँ से हमें योक के लिए इस पर निशान लगाना है, जहाँ पर हमें डोरी लगानी है तो टेन पॉइंट फाइव इंच का हमें यहाँ पर निशान लगा लेना है और इस निशान को ऐसे करते हुए मिला लेना है। दूसरी साइड पर भी हमें सेम इतना ही निशान लगा लेना है। लेंथ में टेन पॉइंट फाइव इंच करना है और चौड़ाई में इसको पूरे घेरे पर कर लेना है। ये हमने योक के लिए निशान लगा दिया है। यहाँ पर हमें बेल्ट लगानी है। इस निशान को हमें सीधी साइड में लगाना है। अब हम थ्री इंच का बैक नेक cutting कर लेते हैं, जिससे बेबी को पहनाने में परेशानी नहीं होती है। ये हमने स्ट्रिप ली है जिसकी चौड़ाई टू इंच है, लेंथ में ये फोर इंच है। इसको हम थ्री इंच यहाँ से कट कर लेते हैं और यहाँ पर रख कर लगा देते हैं। ये दो पीस हमने फ्रिल के लिए ले लिए हैं। लेंथ में ये सेवन इंच है और चौड़ाई में ये जितना हमारा कपड़े का अर्ज होता है इतने ही हमने ले लिए हैं। फोर्टी टू इंच के ये फ्रिल हैं। इसको हमें एक साइड से फोल्ड करना है और एक साइड में चुन्नट डालनी है। दोनों फ्रिल हमारे सेम इतने ही ये हमने स्ट्रिप ली है जिसकी चौड़ाई वन इंच है। दो स्ट्रिप हमने ले ली है, एक डोरी के लिए और एक योग में लगाने के लिए। यहाँ पर ये रेब की पाइपिंग हमने ली है जिसकी चौड़ाई वन पॉइंट फाइव इंच है। अब सबसे पहले हम अपना बैक नेक तैयार कर लेते हैं। स्ट्रिप को हमें ऐसे इसके ऊपर रखना है और दूसरी साइड को सिलाई लगाकर पलट लेना है। बीच में हमें इसमें हल्का सा कट लगाना है। अब सब फैब्रिक इस पट्टी के नीचे की साइड को करते हुए हमें इसके ऊपर किनारे पर एक सिलाई लगानी है। अब हम इसको फोल्ड कर लेते हैं और इसके ऊपर एक सिलाई लगा देते हैं। नीचे की साइड से हमें इसको चकोर करना है। अब हम दूसरी साइड में इसको पलट लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी प्यारी सी हमारी ये पट्टी लगकर तैयार हो गई है। अब हम फ्रंट के आर्म होल में गहराई कर लेते हैं। इससे frock की शेप आर्म होल की बहुत ज़्यादा अच्छी आती है। इसीलिए आप बेबी की कोई भी ड्रेस बनाएं या अपनी भी, तो फ्रंट आर्म होल में हमें ज़रूर cutting करनी चाहिए। ये देखिए, अब हम दोनों पीस को एक साथ मिला लेते हैं और शोल्डर पर इसके सिलाई लगा लेते हैं। शोल्डर पर हमें हमेशा डबल सिलाई लगानी चाहिए, जिससे हम साइड में पाइपिंग या स्लीव्स वगैरह लगाते हैं तो ये साइड से खुलते नहीं हैं। अब हम आर्म होल की पाइपिंग लगा रहे हैं। पाइपिंग को हमें हल्का हल्का सा खींचना है सब जगह से। ज़रूरत से ज़्यादा पाइपिंग को हमें किसी भी जगह से नहीं खींचना है। और अंदर की साइड हमें ध्यान करते हुए इसमें बिल्कुल बराबर फैब्रिक लेनी चाहिए, जिससे हमारी ऊपर की शेप भी बहुत ज़्यादा अच्छी आती है। एक्स्ट्रा फैब्रिक हम कट कर देते हैं और पाइपिंग को हम फोल्ड कर लेते हैं। दो बार पाइपिंग हमें इसमें फोल्ड करनी है और इसके ऊपर किनारे पर सिलाई लगानी है। जो नीचे की सिलाई हमारी आई हुई वो है वो सब इसी के नीचे की साइड को हम दाब देते हैं। आप देख सकते हैं कितनी प्यारी सी ये हमारी पाइपिंग की शेप बैठ गई है। ऐसे ही पाइपिंग हमें दूसरे आर्म होल में भी लगा लेनी है और नेक में भी ऐसे ही पाइपिंग लगाकर इसको हम तैयार कर लेते हैं। ये देखिए हमारी सभी पाइपिंग लगकर कितनी प्यारी सी तैयार हो गई है। फ्रेंड्स, जितनी पाइपिंग हमारी फ्रंट साइड से होती है इतनी ही बैक साइड से भी होती है। अब हमारा ये फ्रिल है, फ्रिल को हमें बारीक सा फोल्ड कर लेना है।
दोनों फ्रिल सेम हमें ऐसे ही फोल्ड करने हैं। फ्रिल हमारा फोल्ड हो गया है। अब हमें इसमें यहाँ पर बारीक बारीक सी चुन्नटें डालनी है। फ्रेंड्स, इसमें चुन्नटें आप अपनी मर्ज़ी से किसी भी तरह की डाल सकती हैं, जिस तरह की आपको आसान लगे इसी तरह की चुन्नट आप इसमें डाल लीजिए। चुन्नट डालकर हमें frock के घेरे से फ्रिल को माप लेना है, उससे हमें बराबर रखना है, जिससे जब हम उस पर लगाएं तो हमें परेशानी ना हो। अगर आपकी चुन्नटें कम ज़्यादा हैं तो आप चुन्नटें खोल भी सकती हैं और डाल भी सकती हैं। अब हम इसको frock पर रखते हैं और चुन्नटों को सेट करते हुए इसको लगा देते हैं। दूसरा फ्रिल भी हमें सेम इसी तरीके से लगाकर तैयार करना है। ये देखिए, फ्रिल हमने लगा दिया है। अब जो अंदर की सिलाई है वो इस साइड के नीचे की तरफ करते हुए हम इस पर किनारे पर एक सिलाई लगा लेते हैं, जिससे हमारा फ्रिल बहुत अच्छी तरीके से सेट हो जाता है। इसलिए आप भी ये सिलाई ज़रूर लगाना। ये देखिए, हमारी फ्रिल कितनी प्यारी सी लगकर तैयार हो गई है। बैक साइड की भी हमने ऐसे ही लगा ली है और फ्रंट साइड की भी। अब हम इसमें फिटिंग की सिलाई लगा लेते हैं। फिटिंग की सिलाई हम इसमें थोड़ी थोड़ी सी लगा लेते हैं, क्योंकि इसकी शेप डोरी से आ जाएगी। जो हम इसमें डोरी लगाएंगे उससे हम बेबी को पहनाकर इसकी शेप कम भी कर सकते हैं और ज़्यादा भी कर सकते हैं। दूसरी साइड में भी हमें फिटिंग की सिलाई ऐसे ही लगाकर तैयार करनी है। ये हमने जो सीधी पट्टी काटी हुई है इसको हमें यहाँ पर रख कर लगाना है। ये जो हमने निशान लगाया हुआ है, अब हम इसमें यहाँ पर सेंटर पर निशान लगा लेते हैं। एक फ्रंट साइड के, सिर्फ फ्रंट साइड के सेंटर में निशान लगाना है और इस पट्टी को फोल्ड कर लेते हैं हम। और जो हमने निशान लगाया हुआ है अंदर की साइड को पट्टी को फोल्ड करते हुए इसके ऊपर लगा देते हैं। निशान से आधी पट्टी हमारी एक साइड में आनी चाहिए और आधी पट्टी हमारी दूसरी साइड में आनी चाहिए। ऐसे ही हम फ्रंट और बैक साइड में अपनी पट्टी लगाकर तैयार कर लेते हैं।
ये देखिए हमने पट्टी को ऐसे लगा लिया है। एक्स्ट्रा फैब्रिक जो हमारा होगा उसको हम कट कर देते हैं और दूसरी साइड से भी इसको फोल्ड कर लेते हैं। अब इस साइड से भी अंदर की साइड को फोल्ड करते हुए हम इस पर सिलाई लगा देते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी प्यारी सी हमारी ये पट्टी लग गई है। यहाँ तक हमें इसको फोल्ड करके पक्का करके इसको निकाल लेना है। ये हमारी पट्टी लग चुकी है। इस जगह से ये खुली हुई पट्टी है। अब जो दूसरी पट्टी हमारी थी उस पर हम बारीक सा फोल्ड करके सिलाई लगा लेते हैं। आप चाहे तो इसको पलटने वाली डोरी भी बना सकती हैं, लेकिन हम ऊपर की सिलाई से लगाकर इसकी बना रहे हैं। इस तरीके से भी ये बहुत अच्छी बन जाती है। बारीक सी डोरी यहाँ पर हमने ये तैयार कर ली है। अब हम इसको किसी भी चीज़ की मदद से इसके अंदर पिरो देते हैं। दूसरी साइड को हमें इस डोरी को निकाल लेना है। ये देखिए यहाँ को हमने इस डोरी को निकाल लिया है। एक साइड को डोरी पिरोई है और दूसरी साइड को हमने निकाल ली है। अब हम अपनी बेबी के हिसाब से इसमें फिटिंग कर लेते हैं और यहाँ पर ऐसे चुन्नटों को सेट करते हुए अच्छी तरीके से इसमें नोट बांध देते हैं। ये देखिए हमारी frock कितनी प्यारी सी ये लग रही है। अब हम इसमें लुप्पी लगाते हैं। दो पीस लुप्पी के लिए यहाँ पर हमने ले लिए हैं, जिसकी चौड़ाई भी थ्री इंच है और लंबाई में भी ये थ्री इंच है। इसको हम फोल्ड कर लेते हैं ट्रायंगल शेप में और बीच में डोरी रख लेते हैं और नीचे का हिस्सा उठाते हुए इसका बीच में रख लेते हैं और इस पर पक्की सिलाई लगा देते हैं। दूसरी साइड में भी हमें ऐसे ही अपनी लुप्पी लगाकर तैयार कर लेनी है।
ये देखिए दोनों लुप्पी यहाँ पर हमने लगा दी हैं। इसको पलट लिया है। कितनी प्यारी सी इसकी डिज़ाइन बनकर तैयार हो गया है। आप किसी भी डिज़ाइन की लुप्पी इसमें लगा सकती हैं। ये देख सकती हैं फ्रेंड्स कितनी प्यारी सी हमारी है और बहुत छोटे से फैब्रिक में फ़्रॉक बनकर तैयार हो गई है। फ्रेंड्स हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। बेल आइकॉन प्रेस कीजिए ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए नए डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।